25 साल के उम्र की एक लड़की जो ऑर्केस्ट्रा में नाचने का काम करती है, वो उत्तर प्रदेश से बिहार में सिर्फ इसलिए रहती है क्योंकि उसको ऑर्केस्ट्रा में नाचना है, पैसा कमाना है। अब होता क्या है, छपरा की पूरी की पूरी कहानी है। उस 25 साल की लड़की को 15 लड़के मिलकर रोकते हैं और इसके बाद 15 लड़के मिलकर उसको शराब पिलाते हैं। कहा तो यह भी जा रहा है कि लड़की जब शराब पी रही थी तो सब कुछ समझ बूझकर हो रहा था, मतलब कि केवल शराब पीना था। लेकिन शराब पीने के बाद 15 लड़के मिलकर उस अकेली 25 साल की लड़की के साथ दरिंदगी करते हैं, उस 25 साल की लड़की के साथ गलत काम करते हैं और एक ही साथ 15 लड़के करते हैं मिलकर, और इसके बाद उसकी तबीयत खराब होती है। जब तबीयत खराब होती है तब इसके बाद उसको जो वहां का प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है वहां पर ले जाया जाता है। वहां से तबीयत और खराब होती है तब छपरा के सदर अस्पताल में पहुंचाया जाता है। और अब तक पुलिस की कार्रवाई में क्या अपडेट है, तो उसका अपडेट है कि एफआईआर हुआ है, लेकिन अब तक किसी भी लड़के की गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। आगे आपको यही कहानी सुनाएंगे कि कैसे 15 लड़कों ने मिलकर सब कुछ किया और 15 में से जब तक हम खबर शूट कर रहे हैं तब तक एक भी लड़का पकड़ा नहीं जा सका है और मामला 2 दिन पहले का है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। छपरा में एक ऑर्केस्ट्रा चलाने वाली महिला है, ऑर्केस्ट्रा की मालकिन। वो ऑर्केस्ट्रा की मालकिन लगभग कुछ दिन पहले उस उत्तर प्रदेश की लड़की को एक दूसरी ऑर्केस्ट्रा वाली के पास दस हजार रुपया में बेच देती है। मतलब कि अब वो ऑर्केस्ट्रा वाली दूसरी जगह पर काम करती, दूसरे जगह पर नाचती। अब 3 दिन पहले जो 25 साल की लड़की है वह कहती है कि हमको अपने घर जाना है और वह अपने घर का कहकर वहां से निकलती है और 25 साल की लड़की घर न जाकर छपरा के मशरक थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले एक स्थान पर रुक जाती है। बताया जाता है कि वहां पर एक गोदाम होता है। सबसे पहले जो ऑर्केस्ट्रा वाली लड़की होती है उसके साथ शराब पिया जाता है। शराब पीने के बाद वहां पर और लोग आ जाते हैं और देखते देखते कुल लड़कों की संख्या हो जाती है 15 और इसके बाद 15 लड़के मिलकर उस अकेली लड़की के साथ गलत काम करते हैं। वो लड़की जब बुरी तरीके से आप कहिए कि वो उसकी तबीयत खराब हो जाती है तब वे छोड़कर वहां से भाग जाते हैं। इसके बाद लोगों को पता चलता है तो उसको अस्पताल पहुंचाया जाता है। अस्पताल में जाकर वो तड़पती रहती है। जब डॉक्टरों को लगता है कि अब इस अस्पताल के मान का नहीं है, यहां पर इसका जो कंडीशन है वो और सीरियस हो जाएगा, तब उस लड़की को रेफर कर दिया जाता है कहां? छपरा के सदर अस्पताल में। और छपरा के सदर अस्पताल में जाने के बाद अब तक जो अपडेट है उसके मुताबिक एफआईआर दर्ज होता है, एफआईआर दर्ज हो चुका है, लेकिन एफआईआर होने के बाद अब तक एक भी लड़की की गिरफ्तारी इस मामले में नहीं हुई है, जबकि पंद्रह लोग इस मामले में शामिल हैं। अब जो इस लड़की के साथ और लड़कियां ऑर्केस्ट्रा में काम करती हैं, वो भी डांसर हैं, नाचती हैं। वो कह रही है कि वो घर जाने के लिए निकली थी, लेकिन वो आकर मशरक में रुक गई। अब यहां पर क्यों रुकी और उसके बाद क्या कुछ उसके साथ हुआ, वो लोग कौन थे, इन तमाम चीजों की जानकारी वो खुद दे सकती है। फिलहाल लड़की कहाँ की रहने वाली है, तो वो उत्तर प्रदेश के गोंडा की रहने वाली है। वो वहां से निकली थी कि हम वापस गोंडा जा रहे हैं, वहां पर जाएंगे, अपने घर पर मिलेंगे जुलेंगे, घर पर रहेंगे, कुछ दिन के बाद फिर आएंगे। लेकिन रास्ते में लड़की के साथ पंद्रह लड़कों ने मिलकर दरिंदगी की और इसके बाद अब एफआईआर तो हो चुका है, लेकिन एफआईआर होने के बाद अब तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। आगे देखिए कि क्या कुछ और अपडेट आता है, क्या कुछ और जानकारी इस मामले में आता है। अगर कुछ और जानकारी, कुछ और बड़ा अपडेट पुलिस देती है तो वो तमाम जानकारी आप तक पहुंचाएंगे। आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।